Hello guys, welcome back to my another video. So आज की वीडियो में गाइज हम डिस्कस करने वाले हैं excretory system. I know guys आप लोग यही सोच रहे हैं कि जो मैंने पहले वीडियो बनाई थी सर्कुलेटरी सिस्टम पे वो अभी पूरी कवर नहीं हुई है चैप्टर, और वो वीडियो के मैंने अभी पार्ट और बनाने थे। सो गाइज़ एक्चुअली प्रॉब्लम ये है कि मेरे को दो दिनों से बहुत सारे मैसेज आ रहे हैं, कमेंट्स भी आ रहे हैं गाइज़ कि आप जल्दी से जल्दी Excretory सिस्टम पे वीडियो बनाए। तो गाइज़ असल में ये हो रहा है मेरे साथ अभी, तो इसकी वजह से क्या है, और उन्होंने मेरे से ये भी कहा है उनके एग्ज़ाम आने वाले हैं। तो गाइज़ उनकी प्रॉब्लम को ध्यान में रखते हुए मैं पहले Excretory सिस्टम के ऊपर वीडियो बना रहा हूँ, और आज के इस वीडियो में मैं ट्राई करूँगा कि मैं एक ही वीडियो में आपको जल्दी से जल्दी ऊपर ऊपर का बता के Excretory सिस्टम कवर कर लूँ, और आपको इतना बता दूँ मैं जितना आपको इम्पोर्टेंट है अभी। ठीक है गाइस, क्योंकि एक तो जिन्होंने मेरे को मैसेज किया है, अगर आप मेरे को पहले से बताते तो मैं आपको और डिटेल में समझाता, मगर जैसा कि उन्हें भी पता है कि टाइम कम है, तो इसीलिए गाइज़ मैं आज की वीडियो में जल्दी जल्दी से कवर करने वाला हूँ। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए डायरेक्टली शुरू करते हैं आज के अपने पहले टॉपिक एक्सक्रीशन से। तो गाइज़ जैसे कि आपने चैप्टर का नाम ही देख के समझ लिया होगा Excretory सिस्टम, तो आपके दिमाग में पहली चीज़ आ गई होगी कि एक्सक्रीशन होता क्या है। तो excretion is the process of removal of nitrogenous waste from the body. अब गाइज नाइट्रोजनस वेस्ट क्या होता है? जो हमारी बॉडी में जितना अमोनिया, यूरिया और यूरिक एसिड, इन चीज़ों को हम नाइट्रोजनस वेस्ट बोलते हैं। ठीक है guys, and the organ which are concerned with excretion, मतलब जैसे जो जो ऑर्गन एक्सक्रीशन के प्रोसेस में इन्वॉल्व होते हैं उन्हें एक्सक्रीटरी ऑर्गन कहा जाता है। ठीक है गाइस, अभी एक चीज़ है यहाँ पे जो आपको ये ब्लू बॉक्स में एक्सप्लेन कर रखी है, वो ये है गाइस कि आप जो डिफेसिनेशन और एक्सक्रीशन को मर्ज मत कीजिएगा। मतलब जो फिशेस को पास करना होता है, मतलब रिमूवल ऑफ एक्सेस और या फिर अनडाइजेस्टेड फूड को जो हम रिमूव होता है बॉडी से, उसे डिफेसिनेशन बोलते हैं। ठीक है, वहीं क्या होता है एक्सक्रीशन मतलब removal of nitrogenous waste from the body. जो बॉडी से नाइट्रोजनस वेस्ट का रिमूवल होता है उसे एक्सक्रीशन कहा जाता है। तो ये दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं, इसे ये आपसे पूछा जा सकता है डिफेसिनेशन और एक्सक्रीशन में डिफरेंस क्या होता है। तो excretion is the removal of nitrogenous waste from the body, whereas defecation is the removal of undigested food from the body. तो ये आप डिफरेंस वहाँ पे बता सकते हैं। ठीक है गाइस, अगला अब हम बात करते हैं कि बॉडी में ऐसे कौन-कौन से सब्सटेंस हैं जिनका एलिमिनेशन नेसेसरी होता है। ठीक है, तो ऐसे फाइव सब्सटेंसेस हैं गाइस बॉडी में जिनका एलिमिनेशन नेसेसरी होता है। पहला हमारा कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड क्या होता है? अब देखिए फॉर्म कैसे होती है पहले तो बॉडी में। देखिए हमें पता है कि हमारी बॉडी में एनर्जी का लिबरेशन होता है। ये एनर्जी का लिबरेशन कैसे होता है? By the oxidisation of glucose. जैसे ही ग्लूकोज ऑक्सीडाइज होता है तो ग्लूकोज के ऑक्सीडाइज होने पे हमें क्या मिलता है?
एक तो एटीपी मिलती है जिसको हम यूज़ करते हैं अपने कोई भी बॉडी एक्टिविटी परफॉर्म करने में, साथ ही साथ हमें कार्बन डाइऑक्साइड मिलती है। तो ये कार्बन डाइऑक्साइड गाइस ऐसे ग्लूकोज के ऑक्सीडाइजेशन से मिलती है हमें। अब इसका क्या है, इस कार्बन डाइऑक्साइड को हमें स्टोर नहीं करना है, इसे बॉडी से रिमूव करना है। तो इसके रिमूवल के लिए क्या होता है गाइस, कार्बन डाइऑक्साइड के रिमूव, तो गाइस जो एक्सेस ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड है ये लंग्स उसे क्या कर देती हैं, बॉडी से एक्सक्रीट आउट कर देती हैं, क्योंकि ये हमारे लिए यूज़फुल नहीं है, ठीक है। अगला बात कर लेते हैं गाइस नाइट्रोजनस वेस्ट का। तो जैसा कि मैंने आपको बताया है, यूरिया यूरिक एसिड क्या है, नाइट्रोजनस वेस्ट है, ठीक है। अब ये प्रोड्यूस कैसे होते हैं, they are produce from the dead protein remain. जो हमारी बॉडी में डेड प्रोटीन्स हैं तो उसका जो रिमेनिंग पार्ट होता है उनसे नाइट्रोजनस वेस्ट फॉर्म होते हैं। अब गाइज इस चैप्टर में हम नाइट्रोजनस वेस्ट के रिमूवल के बारे में पढ़ने वाले हैं। अब आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है कि मेन नाइट्रोजनस वेस्ट कौन सा है जिसका रिमूवल ज़रूरी है बॉडी से। तो गाइज अमोनिया और यूरिक एसिड से ज़्यादा यूरिया बहुत ही डेंजर है, क्योंकि ये हाईली पॉइजनस सब्सटेंस रहता है और अगर ये बॉडी में ज़्यादा टाइम तक रहा और इसका ज़्यादा एक्यूमुलेशन हुआ तो इससे डेथ भी हो सकती है। तो इसीलिए गाइज यूरिया का क्या बोलते हैं, एक्सक्रीशन नेसेसरी होता है। और यूरिया का एक्सक्रीशन कौन करता है, किडनीज करती है। जी हाँ गाइस, किडनीज जो है एक मेन ऑर्गन है जो कि मेन नाइट्रोजनस वेस्ट को बॉडी से एक्सक्रीट आउट करने में हेल्प करती है, ठीक है। दूसरा, अब सॉरी, तीसरा सब्सटेंस है एक्सेस सॉल्ट्स। जैसा कि हमें पता है गाइस कि हमारी बॉडी में कोई भी चीज़ एक्सेस में प्रेजेंट नहीं होनी चाहिए और एक्सेस में प्रेजेंट भी तो वो नुकसान करती है। वैसे ही गाइस सॉल्ट तो हमारी बॉडी के लिए नेसेसरी है, मगर एक्सेस ऑफ सॉल्ट उसमें से भी क्या होते हैं, एक्सेस वाटर सॉल्यूबल विटामिन्स होते हैं जो उन सॉल्ट्स में, जो बी और सी जो होते हैं एक्सेस वाटर सॉल्यूबल विटामिन्स होते हैं। तो इन विटामिन्स को बॉडी से बाहर निकालना ज़रूरी होता है। और ये किन के थ्रू निकलते हैं, these are removed by kidneys, ये भी किडनीज के थ्रू ही बाहर निकाले जाते हैं। अब बात करते हैं वाटर। गाइस ये तो हमें पता है कि वाटर हमारी बॉडी के लिए नेसेसरी है, मगर उसकी भी एक्सेस क्वांटिटी बॉडी के लिए यूज़फुल नहीं है। जो वाटर की एक्सेस क्वांटिटी रहती है उसे वो कहाँ से रिमूव हो जाती है, they are remove. एक देखिए, वाटर को या तो स्वेट ग्लैंड रिमूव कर देंगी या फिर वो किडनीज में यूरिन के फॉर्म में बॉडी से बाहर आ जाता है, ठीक है। फिफ्थ और अपना लास्ट जो हमारा एलिमिनेटेड सब्सटेंसेस का पार्ट है वो है बाइल पिगमेंट्स। तो बाइल पिगमेंट क्या होता है गाइज, जब ब्रेक डाउन ऑफ हीमोग्लोबिन होता है तो उसमें बाइल का, बाइल पिगमेंट्स का प्रोडक्शन होता है। ये बाइल पिगमेंट्स का काम क्या होता है गाइज, ये जो बाइल पिगमेंट होते हैं ये फिशेस को उनका कलर प्रोवाइड करती हैं। जिस कलर की हमें फिशेस होती है वो कलर कौन, बाइल पिगमेंट्स प्रोवाइड करते हैं।
ये भी क्या होते हैं, इनका कुछ पार्ट एक्सक्रीट आउट हो जाता है यूरिन के थ्रू। ठीक है गाइस, ये तो हमने पढ़ लिया। अब बात करते हैं एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स के बारे में कि भाई ऐसे ये Excretory ऑर्गन्स जो हैं, इनमें ऐसे कौन-कौन से ऑर्गन हैं कि जो एक्सक्रीशन के प्रोसेस को परफॉर्म करने में हेल्प करते हैं। तो गाइज हमारे Excretory ऑर्गन में सबसे पहले आ जाता है किडनी। ठीक है, तो किडनी क्या करती है, यूरिया जो कि मेन नाइट्रोजनस वेस्ट है, इसको रिमूव करने में हमारी हेल्प करती है। ठीक है, अगला बात कर लेते हैं स्वेट ग्लैंड के बारे में। ठीक है, तो स्वेट ग्लैंड क्या करती है, they help in the excretion of excess of water from the body. ये बॉडी से एक्सेस ऑफ वाटर को रिमूव करने में हेल्प करती है। ठीक है, तीसरा आता है लंग्स। तो लंग्स क्या होती हैं guys, lungs help in the excretion of carbon dioxide. Lungs carbon dioxide के एक्सक्रीशन में हेल्प करती हैं। तो अब बात करते हैं गाइस किडनी, जो कि मेन ऑर्गन है हमारे Excretory ऑर्गन में से। हमारे तीन Excretory ऑर्गन है, किडनी, स्वेट ग्लैंड्स और लंग्स, जिनमें से किडनी मेन है। ठीक है, किडनी क्या होते हैं गाइस, बीन शेप्ड होती है। जैसे आपने राजमा के दाने देखा है, उस शेप की हमारी किडनी होती है। वो 10 सेंटीमीटर लॉन्ग और 6 सेंटीमीटर वाइड होती है। ठीक है, किडनी का काम क्या होता है गाइस, एक तो पहले ये समझ लीजिए बैकबोन के दोनों साइड में प्रेजेंट रहती हैं। इसका काम क्या होता है, ये एक्सेस ऑफ यूरिया को बॉडी से बाहर फेंकने में हेल्प करती हैं। इनकी गाइस पोजीशन में थोड़ा डिफरेंस होता है। जो हमारी राइट किडनी होती है वो स्लाइटली लोअर लेवल पे होती है लोकेटेड एज कंपेयर टू हमारी लेफ्ट किडनी। अब ऐसा क्यों होता है गाइस, क्योंकि हमारे राइट किडनी के ऊपर लीवर लोकेटेड रहता है, इस वजह से उसका लेवल थोड़ा नीचे रहता है as compare to left kidney. ठीक है, तो गाइस इसके बाद ये मेन स्ट्रक्चर यहाँ पे आ जाता है। ह्यूमन यूरिनरी सिस्टम का डायग्राम ज़रूर आ सकता है आपके पास। इसमें आपको क्या ध्यान रखना है, किडनीज तो आपने बना लिया, ऊपर से आप एड्रेनल ग्लैंड ज़रूर बनाएंगे, ऐसे कैप लाइक स्ट्रक्चर है दोनों के ऊपर, ये आप ज़रूर बनाएंगे। फिर आपने एरोटा, ठीक है, पोस्टीरियर वेना केवा और एरोटा को आप ज़रूर से डिनोट करेंगे। जो ये वाला है ये पोस्टीरियर वेना केवा है, जो आपको ये ब्लूइश कलर में दिख रहा है, और जो रेड में है ये आपका एरोटा है। ये दोनों पाइप लाइक स्ट्रक्चर हैं जो किडनी का सारा वेस्ट मटेरियल लाते हैं, इन्हें बोलते हैं यूरेटर। जहाँ पे कलेक्ट होता है, जिस पाउच में सारा आपका वेस्ट मटेरियल कलेक्ट होता है उसे बोलते हैं यूरिनरी ब्लैडर। ठीक है, अब गाइज यूरेथर और यूरेथ्रा में कंफ्यूज नहीं होंगे। यूरेथर मतलब क्या होता है, दो पाइप हैं जो यूरिन को किडनी से लाते हैं यूरिनरी ब्लैडर तक। यूरेथ्रा क्या होता है, जहाँ से यूरिन का पैसेज आउट होता है। एक और पार्ट आता है गाइस स्पिंचर। जब स्पिंचर प्रेस होता है तब जाके क्या होता है, हमारी यूरिन रिलीज होती है फ्रॉम the urinary bladder. ठीक है गाइज, यहाँ पे वही सब आपको एक्सप्लेन कर रखा है जो मैंने आपको इस डायग्राम की मदद से एक्सप्लेन कर दिया है। तो गाइज इसे ज़रूर से आप एक बार देख लें क्योंकि ये कई बार पूछा जाता है एग्जाम में और एक इंपॉर्टेंट डायग्राम है और साथ ही साथ ईजी और स्कोरिंग भी है, ठीक है। अगर आप जब भी ये डायग्राम बनाते हैं साथ ही साथ इसकी अगर आप प्रोसेस एक्सप्लेन कर देंगे, मतलब हर पार्ट का आप फंक्शन एक्सप्लेन कर देंगे तो आपके चांसेस बढ़ जाते हैं कि आपको इसमें फुल मार्क्स मिल जाएं। प्रोसेस आप एक्सप्लेन करें ना करें गाइज, मेन चीज़ होती है आपको लेबल करना है, वो आप ज़रूर करें, ठीक है। अब बात कर लेते हैं गाइज जो इसमें lower part of the abdomen होती है, ठीक है। यूरिनरी ब्लैडर कहाँ होती है? Lower part of the abdomen में मिलता है हमें। अब front end of the ureter is somewhat expanded into kidneys. अभी देखिए यहाँ पे मेन चीज़ क्या आ जाती है, हमने ये तो देख दिया यूरेटर का जो नीचे वाला पोर्शन है वो यूरिनरी ब्लैडर में जाता है, मगर वहीं जो ऊपर वाला पोर्शन है वो किडनी में जाता है और किडनी के अंदर कैसा होता है वो आपको स्ट्रक्चर दिखा रखा है, ठीक है। ये सिंप्लीफाइड लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रक्चर आपको दे रखा है। अब देखिए गाइज यहाँ पे होता क्या है, ये आप देख रहे हैं इस डायग्राम को, तो जो हमारा ये वाला पोर्शन है इसे हम पेल्विस, ये यूरेटर है, यूरेटर का जो चौड़ा वाला पोर्शन है इसे हम क्या बोलते हैं, पेल्विस बोलते हैं। तो गाइज यहाँ पे क्या बता रखा है, जो पेल्विस है एक्सपेंडेड पार्ट है, ठीक है। इसमें आपको और कुछ नहीं बता रखा है पैराग्राफ को डिटेल में। मैंने इसको पहले मैंने बहुत पहले पढ़ा था, अभी भी मैंने एक बार इसे पढ़ के देखा है। तो गाइज इसमें कुछ उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि जो मैंने आपको प्रोसेस यहाँ समझाई इनमें से कोई एक डायग्राम तो आपके पास आ सकता है, चांसेस है, या तो आपको Excretory सिस्टम का दे देंगे या लॉन्गिट्यूडनल डायग्राम ऑफ किडनी बनाने को दे देंगे। तो ये है guys longitudinal diagram of kidney, ठीक है। यहाँ पे आप पार्ट देख लेंगे, कॉर्टेक्स हो गया, मेडुला हो गया, आपका हीलियम हो गया, पेल्विस हो गया, पेपाइला रीजन हो गया, यूरेटर हो गया, ये सब आप मेंशन कर सकते हैं। एक और चीज़ जो गाइज आपको डिफरेंस के टर्म में दी जा सकती है वो है ये मिक्चुरेशन। तो गाइज ये क्या है, इसमें देखिए the passage out of the urine, ठीक है, the passage out of the urine from urethra या फिर यूरिनरी ब्लैडर, जो हमारे पैसेज आउट होती है यूरिन को, उस प्रोसेस को क्या बोलते हैं हम, मिक्चुरेशन भी बोलते हैं। इसे आपको डिफाइन करने के लिए आ सकता है, तो ये आप यहाँ से देख सकते हैं, ये डेफिनेशन आपको इधर पे दे रखी है। सो गाइज बस इसमें तो यही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अभी देखिए जो inner structure of the kidney होता है, ठीक है, तो इनर स्ट्रक्चर क्या होता है, जो लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन दे रखा है आपको किडनी का यहाँ पे, इसमें दो मेजर रीजन होते हैं, एक तो कॉर्टेक्स रीजन होता है और मेडुला रीजन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कॉर्टेक्स है, ये मेडुला है, ये वाला रीजन, जो ये डार्क रीजन है इसको कॉर्टेक्स बोलते हैं, अंदर वाले को मेड्यूला बोलते हैं, ठीक है। अब जो मेड्यूला होते हैं, इसमें क्या होते हैं, फाइनली स्ट्रिप्ड सब्सटेंसेस रहते हैं, ठीक है, जो कि कोनिकल पिरामिड के शेप में अरेंज रहते हैं। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे कोनिकल पिरामिड जो है इस शेप में यहाँ पे अरेंज्ड रहते हैं, ठीक है। जिनके एपेक्स पे क्या होता है गाइस, इनके एपेक्स रीजन को क्या बोलते हैं, पिरामिड बोलते हैं। ये वाला जो रीजन आप देख रहे हैं, ये वाला रीजन, इन्हें कहा जाता है पिरामिड्स, ठीक है। अब देखिए जो किडनी होता है इसमें, अब आपके दिमाग में तो यही आएगा कि यार इसमें ऐसी चीज़ कौन सी है जो इतना बड़ा और इतने बड़े-बड़े फंक्शन कर रही है, ठीक है, जो प्यूरिफिकेशन की तरह आरओ, या फिर सबसे बेस्ट एग्जांपल देखिएगा जो हमारे घर पे वाटर प्यूरीफायर होता है, ठीक है, आरओ होता है जो, तो उसके तरह परफॉर्म क्या चीज़ है इसके अंदर जो उसकी तरह परफॉर्म कर रही है, तो उसका आंसर है गाइस जो किडनी के नेफ्रॉन है, जिन्हें हम यूनिफेरस ट्यूब्यूल्स भी बोलते हैं या फिर रेनल ट्यूब्यूल्स बोलते हैं, ये क्या होते हैं, ये प्यूरिफिकेशन में हेल्प करते हैं। They are structural and functional unit of kidney. अगर क्वेश्चन आता है name the structural and functional unit of kidney, तो उसका आंसर हो जाएगा गाइस नेफ्रॉन, ठीक है। अब हम नेफ्रॉन के स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ने वाले हैं कि भाई ऐसा कौन सा स्ट्रक्चर है जो कि किडनी में इतने मेजर फंक्शन परफॉर्म कर रहा है। अब देखिए एक जो नेफ्रॉन होता है, मैं पहले आपको उसकी फ़ोटो दिखा देता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी रहे। तो ये है गाइस एक नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर, ठीक है। तो चलिए इसके पार्ट के बारे में जान लेते हैं कि भाई इसके अंदर कौन-कौन से पार्ट्स होंगे। तो एक जो किडनी ट्यूब्यूल्स है उसमें होता है बोमेन्स कैप्सूल। ये क्या होता है गाइस, एक thin walled cup like structure होता है, ठीक है, एक हॉलो बॉल की तरह दिखता है, एक कप लाइक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। तो इसका अंदर का इंटरनल स्पेस जो रहता है ये क्या रहता है, हॉलो रहता है। अभी देखिए जो इसकी आउटर कैविटी रहती है तो इसमें क्या होता है, मासेस ऑफ ब्लड कैपिलरीज रहती हैं। इसके अंदर क्या है, मासेस ऑफ ब्लड कैपिलरीज रहती हैं, जिसे हम ग्लोमेरुलस भी बोलते हैं, ठीक है। इसके अंदर क्या है, मासेस ऑफ ब्लड कैपिलरीज हैं, जिसे ग्लोमेरुलस बोलते हैं। और जब ग्लोमेरुलस और बोमेन्स कैप्सूल एक साथ जुड़ जाते हैं या उनको कंबाइनली हम मैल्फिजियन कैप्सूल भी बोलते हैं। तो गाइज आपको ये ये टर्म ध्यान में रखने हैं, आपको डिफाइन में ज़्यादा पूछे जा सकते हैं। रेनल कैप्सूल या मैल्फिजियन कैप्सूल भी कहा जाता है बोमेन्स कैप्सूल और ग्लोमेरुलस को एक साथ। बोमेन्स कैप्सूल देखिए, इसमें भी बता देता हूँ एक बार, ये हो गया कप लाइक स्ट्रक्चर है। इसके अंदर क्या है, अभी ब्लड वेसल्स हैं, ठीक है, उन्हें बोलते हैं ग्लोमेरुलस। तो ये कप है, इसके अंदर वेसल्स हैं, इनको एक साथ क्या बोलते हैं, मैल्फिजियन कैप्सूल या फिर रेनल कैप्सूल भी बोलते हैं।
ये तो हो गया उसका पहला पार्ट। दूसरा आता है पीसीटी, प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। ये फर्स्ट कन्वोल्यूटेड मतलब घुमा हुआ रीजन रहता है, ठीक है। अभी देखिए इसमें क्या होता है गाइस, अब देखिए जितना टाइम ये इतने कन्वोल्यूटेड रीजन क्यों रहते हैं, ताकि जितना टाइम ब्लड इनसे पास हो, पहले ही आप देख सकते हैं बहुत ही नैरो डायमीटर होता है इनका, ताकि ब्लड इनसे जैसे जैसे पास हो तो प्रेशर की वजह से उनका प्योरीफिकेशन भी होता रहे, ठीक है। ये बोमेन्स कैप्सूल आ गया है हमारा और ये आ गया है पीसीटी, देख सकते हैं ये इतना पोर्शन हो गया हमारा पीसीटी, ठीक है। सेकंड पार्ट भी हो गया। देख रहे हैं आप कितने आसानी से आपको ये समझ में भी आने लग गया होगा। यहाँ पे अब देखिए जो बोमेन्स कैप्सूल होते हैं और पीसीटी होते हैं, ये ध्यान में रखना है, ये कॉर्टेक्स रीजन मतलब इस रीजन में ही मिलते हैं, किडनी के इस रीजन में मिलते हैं। कौन कौन से? Bowman capsule and PCT are located in cortex region. इसे आप हाईलाइट कर लेंगे, ठीक है। ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि किस रीजन में मिलते हैं। अब देखिए, अब मिडल में आपने देखा होगा जो बड़ा सा यू बन रहा है, ये क्या है गाइस? ये U shaped loop of Henle है। नाम से ही जो उसका शेप है वैसे ही नाम भी है, U shaped loop of Henle, ठीक है। इसमें क्या है, ये हेयर पिन की तरह होता है। हेयर पिन होती है ना जो, जैसे लंबे you type की, उस शेप का स्ट्रक्चर रहता है। अब देखिए ये कन्वोल्यूटेड मतलब घुमा हुआ नहीं है, ठीक है। अब कहाँ, it runs in the medulla to turn back to re enter into cortex, ठीक है। ये घुमा हुआ रीजन है। अब ध्यान से सुनिए, ये एक तो घुमा हुआ रीजन नहीं है, मगर ये क्या है, ये मेड्यूला से जाता है और टर्न बैक करता है ताकि ये री एंटर हो सके वापस से कॉर्टेक्स रीजन में, ठीक है। ये आप देख सकते हैं, ये इस तरीके का है, और ताकि ये फिर से कहाँ पे आ जाए, कॉर्टेक्स रीजन में आ जाए, ठीक है, जहाँ पे दूसरा मिल जाए इसे। दूसरा कन्वोल्यूटेड रीजन तक पहुँचने के लिए एक लूप बना हुआ है, लूप टाइप का है। दूसरा वाला कन्वोल्यूटेड रीजन को बोलते हैं डीसीटी, जिसे बोलते हैं डिस्टिलेटेड कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, ठीक है। ये सेकंड कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल है, यहाँ पे कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स आपका सेकंड ये वाला है। और इसमें कौन लाता है, यू शेप्ड लूप ऑफ के, U shaped loop of Henle के मदद से ये पीसीटी से डीसीटी में आता है, ठीक है। अब उसके बाद क्या होता है, ये कलेक्टिंग डक्ट में जाता है, जहाँ पे ये यूरिन के फॉर्म में स्टोर होता रहता है। अब देखिए यहाँ पे बता रखा है blood supply to kidney tubules. अब गाइस सवाल ये आ जाता है कि किडनी को ब्लड सप्लाई करता कौन है, सॉरी मतलब नेफ्रॉन, किडनी ट्यूब्यूल्स को ब्लड सप्लाई करता कौन है, ठीक है। ब्लड तो हमने समझ लिया कि चलो इनमें ये ये पार्ट है जिसके थ्रू ब्लड प्यूरिफाई हो रहा है, मगर मेन चीज़ ये आ जाती है कि ऐसा होता, मतलब इसको ब्लड मिलता कहाँ से है, ठीक है, इसका सोर्स कहाँ से है। तो गाइस देखिए जो रेनल आर्टरीज के थ्रू क्या होता है, जो रेनल आर्टरी होती है वो डिवाइड होती है, ठीक है। रेनल आर्टरी जो है वो डोर्सल अरोटा से डिवाइड होके क्या होती है, रिस्पेक्टिव हमारी दोनों किडनी पे जाती हैं, ठीक है। अब इनमें भी क्या है गाइस, ये रेनल आर्टरी जो होती है ये आर्ट्रियोल में ब्रांच होती है, ठीक है। मतलब जो रेनल आर्टरी थी वो छोटे-छोटे आर्ट्रियोल में ब्रांच हो जाती है, ठीक है। अभी छोटे-छोटे आर्टरी में ब्रांच होके क्या करती है गाइस, आर्टियोल का फॉर्मेशन करती है, ठीक है। तो branched form of renal arteries is known as arterioles, ठीक है, ये क्लियर हो गया। अब देखिए जो आर्ट्रियोल्स यहाँ से ही देखिए, क्योंकि नेफ्रॉन स्टार्ट यहाँ से हो रहा है, तो ये जो पहला आर्ट्रियोल है इसे बोलते हैं एफरेंट आर्ट्रियोल, और जो बाहर निकल रहा है ये वाला आर्ट्रियोल इसे बोलते हैं ईफ्रेंट। मैं यहाँ जूम कर देता हूँ, ये देखिए ये है एफरेंट आर्ट्रियोल और ये है ईफ्रेंट आर्ट्रियोल। तो गाइज यहाँ पे आप एक चीज़ नोटिस करेंगे कि एफरेंट आर्ट्रियोल जो है वो वाइडर है as compare to efferent arteriole. ऐसा होता इसलिए है गाइस ताकि ब्लड तो इसमें ज़्यादा एंटर हो जाए मगर प्यूरिफाई कम हो, ठीक है। देखिए एंट्री ज़्यादा है तो मतलब ज़्यादा ब्लड चल जाएगा, और क्या है यहाँ पे छोटा है, छोटा होल है जिसके थ्रू पास होगा, तो क्या है प्रेशर क्रिएट होगा। हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर के कारण क्या होगा गाइस, अब देखिए जो liquid part of the blood है वो यहाँ से फिल्टर आउट हो जाएगा, तो ताकि liquid part of blood filter out हो जाए इसीलिए एफरेंट आर्ट्रियोल वाइड होती है और ईफ्रेंट आर्ट्रियोल जो होती है नैरो होती है। तो ये गिव रीजन में भी पूछा जा सकता है गाइज आपको, तो इसे आप ध्यान में ज़रूर रखें, ठीक है। यहाँ पे यही बता रखा है कि किडनी में, किडनी ट्यूब्यूल्स को ब्लड कहाँ से मिलता है, तो आपको क्या याद रखना है, जो डोर्सल अरोटा है, तो डोर्सल एरोटा क्या होता है, ब्रांच्ड होता है रेनल आर्टरीज में, ठीक है। अब वो रेनल आर्टरीज किसके लिए होती है, रिस्पेक्टिव किडनीज के लिए होती हैं, ठीक है। अब जब वो रिस्पेक्टिव किडनीज में जाती हैं, अपनी अपनी किडनीज में जाती है, तो वहाँ पे क्या होता है, रेनल आर्टरीज वापस से ब्रांच हो जाती हैं छोटे-छोटे आर्टरियोल्स में, जिसके थ्रू वो हर एक नेफ्रॉन के अंदर एंटर करती हैं। तो ये तो था गाइस ब्लड सप्लाई का कंसेप्ट। I hope आपको ये भी क्लियर हो गया होगा। अब गाइस देखिए हमने अपने ने-, नेफ्रॉन के बारे में पढ़ लिया, उसके अंदर के पढ़ लिए कि भाई कौन-कौन से स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं, कौन-कौन से पार्ट प्रेजेंट होते हैं, ये भी हमने देख लिया। अब देखिए अब हमें क्या समझना है, अभी देखिए उसके अंदर के फंक्शन समझने और या प्रोसेस समझनी है कि इसके अंदर कौन-कौन से अब प्रोसेस होती रहती हैं। अब देखिए सबसे पहला इसके अंदर होता है अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, फिर होता है रीएब्जॉर्प्शन, फिर होता है ट्यूबुलर सिक्रीशन, ठीक है।
अब देखिए यहाँ पे क्या अल्ट्रा फिल्ट्रेशन क्या होता है? अल्ट्रा फिल्ट्रेशन यही है गाइज जो हमारा मेल्फिजियन कैप्सूल में होता है। अल्ट्रा फिल्ट्रेशन में क्या होता है कि एफरेंट आर्टरियोल के थ्रू जो है ब्लड आता है, ईफ्रेंट से बाहर जाता है। तो एफरेंट वाइडर होती है, ईफ्रेंट नैरोअर होती है। तो इसकी वजह से क्या होता है, ये बीच में प्रेशर क्रिएट होता है। प्रेशर क्रिएट होने की वजह से क्या होता है, जो हमारा liquid part of the blood है वो इससे क्या आ जाता है, नीचे आ जाता है। और जो देखिए इसमें से नीचे, इससे नीचे आ जाता है और फिर वो यहाँ से आप देख रहे हैं ये पूरा लिक्विड पार्ट आगे और प्यूरिफाई होने के लिए चले जाता है। ठीक है, अब देखिए जो अब फ्लूइड हमारे पास बच जाता है, जो बचा हुआ फ्लूइड है उसे ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेट कहा जाता है। अब जो ये फिल्ट्रेट होता है, इस फिल्ट्रेट में क्या होता है, वाटर, यूरिया, सॉल्ट्स, ग्लूकोज, ठीक है, और कुछ यहाँ पे मिनरल्स अभी बचे रहते हैं। तो जो thick part of the blood होता है, जो मतलब मेन मेन इम्प्योरिटी थी, वो कहाँ रह गई, वो इसके अंदर रह गई। ठीक है, यहाँ पे अब रह गई है। और जो फ्लूइड पार्ट था, जो ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेट था, वो आगे और ज़्यादा फिल्ट्रेशन के लिए चले जाता है। तो जब ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेट पहुँच जाता है रेनल ट्यूब्यूल में, ठीक है, रेनल ट्यूब्यूल कौन सा है, ये आप देख रहे हैं ये वाला। तो ये जब ये रेनल ट्यूब्यूल्स में इनमें पहुँच जाता है तो रेनल ट्यूब्यूल्स में क्या होता है गाइस, रीएब्जॉर्प्शन के प्रोसेस शुरू हो जाती है। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, यहाँ पे इसको एक एक्सट्रीमली डाइल्यूटेड सॉल्यूशन मिल जाता है। यहाँ पे क्या हुआ कि जो ब्लड का उसमें से उसने जो जितना प्यूरिफाई करके उसने आग, पार्ट आगे भेज दिया था, देखिए अभी जितनी भी इसमें था जो फिल्ट्रेट था, जो उसमें उसने छान दिया है, ठीक है, ब्लड तो ऊपर रह गया, जो साफ साफ ब्लड था वो तो ऊपर रह गया है, उसकी गंदगी प्यूरिफाई होके नीचे आ चुकी है। अब जो गंदगी प्यूरिफाई होके नीचे आई है उसका रीएब्जॉर्प्शन कर देते हैं, क्योंकि उसमें भी अभी बहुत सारी यूज़फुल चीज़ें हैं। तो रीएब्जॉर्प्शन में क्या होता है कि एक्सट्रीमली डाइल्यूटेड जो सॉल्यूशन मिला है हमें ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेट, उसका वापस से रीएब्जॉर्प्शन होता है। ठीक है, क्योंकि उसमें क्या होता है, lots lots of useful material जैसे कि ग्लूकोज, सॉल्ट्स, ये, ये सब उसमें प्रेजेंट रहते हैं। ठीक है, तो किडनी क्या करती है रीअब्जॉर्प्शन के प्रोसेस में यहाँ पे वो सारे नेसेसरी मिनरल्स को भी एब्जॉर्ब कर लेती हैं, वो खींच लेती हैं अपने अंदर उसे। ठीक है, अब इसमें से क्या होता है, यूज़फुल यूज़फुल सब्सटेंसेस तो चले जाते हैं। अब इसके बाद क्या होता है, यहाँ पे देखिए जो रीअब्जॉर्प्शन होता है इसमें क्या है कि नॉर्मल कंसंट्रेशन तक ही, जो नॉर्मल कंसंट्रेशन होता है वो ब्लड का, वो डिस्टर्ब नहीं किया जाता है। इसमें क्या है, जो आपने सॉल्ट्स लिए थे, ठीक है, इसका क्या करते हैं सेलेक्टिव एब्जॉर्प्शन, मतलब उसमें से मेन मेन चीज़ें जो फिल्ट्रेट आया था, कोई उसका कॉम्पोजिशन को, उसने ब्लड के कॉम्पोजिशन को इफेक्ट ना करते हुए थोड़ी गंदगी उसने निकाली थी। अब थोड़ी गंदगी निकालने के बाद उसको रीएब्जॉर्प्शन के लिए भेज दिया। रीएब्जॉर्प्शन में क्या होता है गाइस, जो उस गंदगी में से इंपॉर्टेंट चीज़ें रहती हैं जैसे कि ग्लूकोज, सॉल्ट्स, उन्हें निकाल दिया जाता है। ठीक है, अब बात करते हैं ट्यूबुलर सिक्रीशन की। अब इसके बाद क्या होता है गाइस, जब वो फिल्ट्रेट आगे पहुँच जाता है तो ट्यूबुलर सिक्रीशन के प्रोसेस में क्या होता है कि ट्यूबुलर सिक्रीशन के प्रोसेस में जैसे उसमें बहुत सारे पोटेशियम आयंस रहते हैं, ठीक है, तो और large number of foreign chemicals रहते हैं, जैसे जैसे पेनिसिलिन होता है ये सब। तो इसमें क्या होता है, इनके एब्जॉर्प्शन के बाद क्या होता है, इनको वो थोड़ी बहुत जो नेसेसरी चीज़ें हैं वो ट्यूबुलर सिक्रीशन में हो जाती हैं। ट्यूबुलर सिक्रीशन में थोड़ा बहुत उन्होंने नेसेसरी चीज़ें ले लेते हैं और उसके बाद क्या है, सारा फिल्ट्रेट जो बचा है वो यूरिन के फॉर्म में कलेक्टिंग डक्ट में भेज दिया जाता है, ठीक है। अब देखिए जो यूरिन जो मतलब वो उनका सॉल्यूशन है, अब जो सॉल्यूशन ऑब्टेन होता है जिसे यूरिन कहते हैं वो पास आउट हो जाती है बॉडी से एक टाइम के बाद, जैसे मिक्चुरेशन के प्रोसेस में, ठीक है गाइस। ये टेबल आपको दे रखी है स्टेप ऑफ यूरिन फॉर्मेशन, ये आप ढंग से याद कर लेंगे। इसमें पार्ट वाइज दे रखा है। ग्लोमेरुलस में क्या हुआ, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन हुआ। बोमेन्स कैप्सूल में क्या हुआ, ये ग्लोमेरुलस फिल्ट्रेट मिला। उसके बाद पीसीटी में क्या होता है, रीअब्जॉर्प्शन होता है। लूप ऑफ हेनले में क्या होता है, देखिए यहाँ पे क्या होता है, अब वापस से इसमें एब्जॉर्प्शन ही होता है। अब जो डीसीटी होता है, अब इसमें क्या होता है, ट्यूबुलर सिक्रीशन होता है और बाकी क्या होता है, यूरिन फॉर्मेशन के लिए यूरिन भेज दी जाती है। यूरिन फॉर्मेशन तो हो चुका है, अब कलेक्शन के लिए आगे भेज दी जाती है। तो इस ऑर्डर में आपको ये ध्यान में रखना है। ये टेबल लास्ट टाइम पे जब रिवाइज करेंगे तो इस टेबल को ही आपको रिवाइज करना है। उसके बाद गाइज ये तो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ वगैरह हैं, ये सब आप खुद कर लेंगे, ठीक है। इसमें से अब ये तो सारी कॉमन चीज़ें आ गई हैं। रेगुलेशन ऑफ यूरिन आउटपुट हो गया है, कंस्टिट्यूट्स ऑफ यूरिन, ठीक है, ये सब आपको दे दिया है। ये सारी नॉर्मल चीज़ें हैं। मेन चीज़ जो गाइस थी ये मैंने आपको अब देखिए गाइस, क्योंकि एक ही वीडियो में कवर करना था इसीलिए मैंने इसको अपना पूरा बेस्ट तो दे दिया है, मैंने आपको मोटे-मोटे चीज़ समझा दी है। तो गाइज़ अभी आपके ऊपर है, आप इसे ढंग से पढ़िए। All the best for your exam guys. तब तक के लिए अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए। और गाइज़ आज की वीडियो में लाइक उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो आप मुझसे जल्दी से पूछ लीजिए, मैं आपको वो एक्सप्लेन कर दूंगा। So thank you guys for watching my video. मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।